नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
राष्ट्रपति का राज्य स्थापना दिवस समारोह में शामिल नहीं होना षड्यंत्र तो नहीं, सालखान मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का 15 नवंबर को Ranchi आकर महान शहीद बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू और खूंटी जाना संभव हो रहा पर Ranchi में Jharkhand स्थापना दिवस में शामिल नहीं होना किसी बड़े षड्यंत्र का हिस्सा प्रतीत होता है। ऐसा लगता है कि शिबू हेमंत सोरेन स्थापना दिवस की श्रेय को आदिवासी महिला राष्ट्रपति के साथ बांटना नहीं चाहते, अन्यथा पूर्व घोषित कार्यक्रम के उलट अचानक राष्ट्रपति के स्थापना दिवस जैसे महत्वपूर्ण दिन Ranchi में शामिल नहीं होना या नहीं होने देना दुर्भाग्यपूर्ण है, चिंताजनक है। इसके लिए हेमंत सोरेन सरकार दोषी प्रतीत होती है। यह घटना दुर्भाग्यपूर्ण है तथा आदिवासी महिला राष्ट्रपति को अपमानित करने जैसा है। सोरेन सरकार को जनता को इसका जवाब देना नैतिक दायित्व बनता है। दूसरी तरफ ममता बनर्जी भी आदिवासी विरोधी प्रतीत होती है, क्योंकि उनके मंत्री अखिल गिरी ने राष्ट्रपति को कुरूप बताकर अपमानित किया है। जब तक उक्त मंत्री को बर्खास्त और गिरफ्तार नहीं किया जाता, आदिवासी सेंगेल अभियान के कार्यकर्ता पांच प्रदेशों में 15 नवंबर तक उक्त मंत्री का पुतला दहन जारी रखेंगे। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान पसंद नहीं हुए पानी में कूद दे दे जान, शिक्षा मंत्री। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता नीति अब विधानसभा में पारित हो गया है। इसका विरोध करने वालों को मुंहतोड़ जवाब दे। जिनको उन्नीस सौ बत्तीस खतियान पर आधारित स्थानीयता अच्छा नहीं लग रहा वे पानी में कूद कर जान दे दे। मंत्री जगरनाथ महतो अपने पैतृक गांव अलार्गो के सिमरा कुल्ही फुटबॉल ग्राउंड में ग्रामीणों द्वारा अभिनंदन समारोह के दौरान बोल रहे थे। मंत्री ने वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता में हक अधिकार को खोरठा भाषा से अवगत करा बच्चों को पढ़ लिख कर नौकरी देने की बात कही। उन्होंने कहा है कि आप सभी की दुआ से ही मुझे नया जीवन मिला है। मेरे द्वारा झारखंडियों को अधिकार एवं पहचान दिलाने के लिए लंबी लड़ाई लड़ने के बाद हेमंत सोरेन सरकार में वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता अब बीस में भी पास हो गया है। गढ़वा में धर्मांतरण का प्रयास। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बाद अब गढ़वा में भी धर्मांतरण के प्रयास का मामला सामने आया है। झाड़ फूंक के नाम पर धर्मांतरण कराने का मामला सामने आने के बाद राजधानी Ranchi के राजनीति का तापमान भी गर्म हो गया। हिंदूवादी संगठनों ने हल्ला बोल दिया है। हिंदूवादी संगठनों ने कहा है कि जब से Jharkhand में हेमंत सोरेन सरकार आई है, ईसाई संगठन कानून का उल्लंघन कर धर्मांतरण के खेल में जुट गए हैं। प्रशासन भी कार्रवाई नहीं करती। भोले भाले ग्रामीणों को पैसा का लालच और झाड़ फूंक के नाम पर बरगलाया जा रहा है। हिंदू समाज इसे बर्दाश्त नहीं करेगा। धर्मांतरण के खेल कर रहा ईसाई संगठन चेत जाए, नहीं तो खैर नहीं।
Ranchi सदर अस्पताल में बड़े पैमाने पर होगी बहाली। सदर अस्पताल में चिकित्सकों से लेकर सफाई कर्मियों तक के पद बड़ी संख्या में खाली है। ऐसे में नए सुपर स्पेशलिस्ट भवन में मरीजों का इलाज संभव नहीं है। 10 नवंबर को 500 बेड वाले अस्पताल का हैंडओवर तो ले लिया गया, लेकिन यहाँ इंडियन पब्लिक हेल्थ स्टूडेंट नियमों के हिसाब से डॉक्टर और पारा मेडिकल स्टाफ की भारी किल्लत है। नियमों के हिसाब से 500 बिस्तर पर 628 मेडिकल स्टाफ होना चाहिए, लेकिन अस्पताल की ओर से अभी पाँच सौ बासठ स्टाफ की ज़रूरत बताई गई है। फिलहाल यहाँ तीन सौ अठहत्तर कर्मचारियों का अंतर है। Jharkhand में शहर के साथ अब गांव में भी फैला डायबिटीज। अब शहरी क्षेत्र से निकलकर शुगर की बीमारी ग्रामीण क्षेत्र में भी तेजी से पैर पसार रही है। एन एफ एच एस पाँच की रिपोर्ट पंद्रह साल से ऊपर के लोग में इसका खुलासा किया गया। इसके अनुसार Jharkhand में गांव की तीन पॉइंट आठ फीसदी महिलाएं और पाँच पॉइंट नौ फीसदी पुरुष हाई शुगर से पीड़ित हैं। हालांकि शहरी क्षेत्र में पाँच पॉइंट छः फीसदी महिला और सात पॉइंट नौ फीसदी पुरुष को हाई शुगर है। वहीं देश में छः पॉइंट तीन फीसदी पुरुष और पाँच पॉइंट दो फीसदी महिलाओं को हाई शुगर है। बता दें, Jharkhand के पुरुषों में हाई शुगर की बीमारी ज़्यादा है, लेकिन चिंता की बात यह है कि महिलाएं भी इस बीमारी में पुरुषों के करीब पहुंच गई हैं। Jharkhand में पुलिस ने पकड़े 8.95 करोड़ के बालू। राज्य के विभिन्न जिलों में जमकर बालू की तस्करी हुई है, लेकिन पुलिस सिर्फ करीब आठ करोड़ पंचानवे लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ रुपये कीमत की बालू ही पकड़ सकी है। इस बात की पुष्टि बालू तस्करी के खिलाफ पुलिस और प्रशासन द्वारा की गई कार्रवाई को लेकर तैयार आंकड़ों से होती है। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2022 के अगस्त माह तक पुलिस और प्रशासन ने बालू तस्करी के खिलाफ 903 जगहों पर छापेमारी की। इस दौरान पुलिस ने 725 केस दर्ज कर 430 लोगों को गिरफ्तार भी किया। वहीं छापेमारी के दौरान पंद्रह सौ अंठावन छोटी बड़ी बालू लदी गाड़ियां जब्त की गई है। राष्ट्रपति का खूंटी दौरे को लेकर सुरक्षा के कड़ा इंतजाम। Jharkhand स्थापना दिवस और बिरसा मुंडा की जयंती के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के कार्यक्रम की तैयारी अंतिम चरण पर है। कार्यक्रम को लेकर राज्य के आला अफसरों ने बिरसा कॉलेज स्थित बहुउद्देशीय परीक्षा भवन में संयुक्त ग्राफिक की। IG Pankaj Kamboj, DIG Anish Gupta, Narendra Singh, Sunil Bhaskar, DC Shashi Ranjan व एसपी अमन कुमार ने सभी दंडाधिकारियों और पुलिस कर्मियों को राष्ट्रपति के कार्यक्रम की पूरी जानकारी दी। उन्हें दायित्व और रिहर्सल के बारे में भी बताया गया। अफसरों व दंडाधिकारियों को कार्यक्रम की तैयारी से लेकर सुरक्षा व विधि व्यवस्था तक की जानकारी दी गई। इससे पहले अधिकारियों ने कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया और तैयारियों का जायजा भी लिया।
जमशेदपुर के गोपाल मैदान में देश भर से जुटेंगे जनजातीय समुदाय। दो वर्ष बाद शहर में जनजातीय समुदाय की संस्कृति एक मंच पर देखने को मिलेगी। टाटा स्टील की ओर से संवाद का आयोजन 15 से 19 नवंबर तक गोपाल मैदान में हो रहा है। इसमें देश भर से 170 ट्राइबल के लगभग 2500 आदिवासी समुदाय के लोग सामाजिक बदलाव के विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। आदिवासी तबके के बुद्धिजीवी, कलाकार, उद्योगपति इसमें शामिल भी होंगे। अलग अलग समूह पैनल में चर्चा के साथ सांस्कृतिक कार्यक्रम और हस्तशिल्प प्रदर्शनी का भी आयोजन होगा। बता दें, प्रदर्शनी के आरंभ में भगवान बिरसा मुंडा का जन्म दिवस मनाया जाएगा। संवाद जनजातीय समुदाय को एक साथ लाकर विभिन्न विषयों पर सार्थक मंथन का एक मंच है। Jharkhand के बच्चे को द्रौपदी मुर्मू ने लिया था गोद। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले के गुंडाबांदा के मासूम बच्चे को वर्ष 2017 में Jharkhand की तत्कालीन राज्यपाल व राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गोद लिया था। तब से अब तक इस बच्चे की परवरिश में राजभवन द्वारा सहयोग किया जा रहा है। बता दें, हर दीपावली पर बच्चे और उनकी दिव्यांग माँ को उपहार भेजा जाता है। ये बच्चा फिलहाल पाँचवीं कक्षा में पढ़ रहा है, वह डॉक्टर बनना चाहता है। बता दें, Jharkhand की तत्कालीन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने जिस बच्चे को गोद लिया था वह बच्चा धालभूमगढ़ प्रखंड के इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहा है। वह फिलहाल पाँचवीं कक्षा में पढ़ रहा है। गढ़वा में बालू लदे हाईवा के चालक ने सीओ व एसडीओ को कुचलने का किया प्रयास। गढ़वा जिले के बिशुनपुरा प्रखंड मुख्यालय में बालू लदा हाईवा चालक को जब सीओ निधि रजवार ने रोकना चाहा तो चालक ने उनके वाहन को कुचलने का प्रयास किया। किसी प्रकार चालक के सूझबूझ के कारण वह बच गई। इसके बाद हाईवा चालक तेजी से श्रीबंशीधर नगर की ओर भागने लगा। इसकी सूचना उन्होंने फोन से श्रीबंशीधर नगर के एसडीओ आलोक कुमार को दी। करीब 16 किलोमीटर तक सीओ निधि रजवार उसका पीछा करते हुए नगर उटारी पहुंची। वहीं दूसरी ओर एसडीओ आलोक दल बल हाईवा चालक के इंतजार में सड़क पर खड़े थे। वहां से गुजर रहे हाईवा चालक ने उन्हें भी कुचलने का प्रयास किया। इसके बाद हाईवा चालक का पीछा कर एचपी पेट्रोल पंप के पास पकड़ा गया। ग्राम सभा से मंजूरी के बाद मिलेगा पशुधन का लाभ। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के पहले फेज में पशुधन व द्रव्य योजना के लिए 28 आवेदन आए थे, लेकिन लाभुकों को इस योजनाओं का लाभ ग्राम सभा से मंजूरी के बाद मिलेगा। जिला पशुपालन विभाग को पशुधन व द्रव्य योजना का लक्ष्य प्राप्त हो गया है। पशुधन योजना में पाँच तरह के लाभ दिए जाते हैं। इसमें बकरी, सुअर, 500 पीस फार्म वाला चूजा मीट पर्पज से, वहीं 400 पीस फार्म चूजा अंडा पर्पज से के लिए व 15 देसी बतख चूजा शामिल हैं।
Jharkhand हाई कोर्ट ने पूछा, भूख से मौत की परिभाषा क्या है? Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने अपने आदेश में कहा है कि आखिर Jharkhand सरकार किस आधार पर कह रही है कि राज्य में भूख से किसी की मौत नहीं हुई है? क्या Jharkhand सरकार ने भूख से मौत होने को परिभाषित किया है? अदालत ने इसकी जानकारी दो सप्ताह में राज्य सरकार को पेश करने का निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई 25 नवंबर को होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.